नेहा सिंग राठोर को मिला नेता जी का अश्रुबाद मुलाइम सिंग यादब भी हैं नेहा सिंग राठोर के फैन नेहा सिंग राठोर के गाने नेता जी को हैं बेहत पसंद नेता जी ने देखिये नेहा सिंग को कैसे दिया अश्रुबाद सोशल मीडिया संशेशन नेहा सिंग राठोर की सपा दफ्तर में तो एंट्री पहले ही हो चुकी थी लेकिन अब नेता जी मुलायम सिंग यादब का भी आशिरवाद नेहा सिंग राठोर को मिल गया है नेहा सिंग जिस अंदाज में सताधारियों पर निशानत साथती हैं उससे तो हर कोई उनका दिवाना है ही लेकिन नेता जी मुलायम सिंग यादब को नेहा सिंग के तमाम गाने बेहत पसंद हैं नेता जी मुलाइम सिंग यादब आज से नहीं बलकि बहुत पहले से नेहा सिंग राठोर के फैन हैं। नेता जी को नेहा सिंग के बारे में सपा नेता आशू मलक नेता आशू मलक नेता जी मुलाइम सिंग यादब के खाफी करीब ही माने जाते हैं और हर हफ़ते नेता जी मुलाइम सिंग यादब से वो मिलने भी जाते रहते हैं ऐसे में आशू मलिक ने भी तमाम गाने सपा के रिलीज किये हैं और जब नेता जी से आशू मलिक मिलने गए तो उन्होंने अपने लेपटॉप से नेहा सिंग राठोर का गाना सुनवाया जिसके बाद नेता जी मुलाइम सिंग यादव नेहा सिंग राठोर के फैन हो गए औ और अपने पहले ही गाने से सुर्खियों में आ गई थी जिसके बाद से नेहा सिंग ने लगातार स्टायर करने का सिसला जारी रखा खास तोर पर उतरप्रदेश के चुनाओं के वक्त नेहा सिंग ने यूपी में काबा गाने की पूरी एक सीरीज रिलीज की है और नेहा सिंग राठोर के हर गाने को मुकंबल मकबूलियत भी मिली है नेहा सिंग राठोर लगातार सुर्खियों में चाय हुई है और एक के बाद एक नए गाने रिलीज कर रही है नेहा सिंग राठोर पर अक्सर सपा परस्ती का आरूप लगता है और सत्ताधारी बीजेपी के लोग नेहा सिंग राठोर पर सपा से पैसे लेकर गाने बनाने का आरूप लगाते हैं लेकिन नेहा सिंग राठोर का कहना है कि वो गाने सिर्फ और सिर्फ सामाजिक मुद्दों को ध्यान में रख कर बनाती हैं और किसी से कोई पैसान नहीं लेती लेकिन जिन लोगों को ऐसा लगता है कि सामाजिक मुद्दे उठाने के लिए मैं पैसे लेती हूँ तो फिर वो घलत फहमी का शिकार है नेहा सिंग राठोर का मानना है कि प्रदेश की सामाजिक इस्तिती से वो काफी वाकिफ है और जो हालात बन रहे हैं उनको एक पढ़े लिखे नागरिक के तौर पर शान तो कर देखना उनके फितरत में शामिल नहीं है इसलिए वो सत्ताधारियों पर निशानत साथती है लेकिन अगर ये किसी को चुबता है तो फिर मैं ऐसे चुबने वाले काम करते रहना चाहती हूँ ऐसा नेहा सिंग राठोर का कहना है वेरोर रिपोर्ट मीडिया हल चल झाले किसी को चुबता है झाले किसी को चुबता है झाले किसी को चुबता है